स्टूडेंट्स हम देखेंगे Quantum Numbers of Electrons, ठीक है। हम डिफरेंट क्वांटम नंबर्स यहाँ पर लिखे हैं, फोर क्वांटम नंबर्स जो हमारे पास हैं, हम इनको देखेंगे डिफरेंट Electrons के लिए, ठीक है ना। और क्वांटम नंबर क्या होते हैं, हमने कहा था सेट ऑफ वैल्यूज होती हैं जो कि क्या करती हैं, जो कि इलेक्ट्रॉन की स्टेट को डिस्क्राइब करती हैं। अब इसके लिए हम यहाँ पे एक टेबल ले आएंगे, ये हमारे पास एक टेबल है, ठीक है, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, क्वांटम नंबर्स फिल करेंगे। और किस तरह से फिल किए जाएंगे यहाँ पर हम ये देखेंगे। आ, सबसे पहले तो हम देखते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर दिया हुआ है, तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हम क्या करते हैं, n जो है जिसको हम n से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हमने वन ले लिया, ठीक है। यहाँ पर हमने लिखा वन, और one, n is equal to one हो तो शेल हमारे पास होता है के, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है L, और L की वैल्यू हमें पता है कि क्या होती है, n माइनस वन होती है, ठीक है। तो अगर वन माइनस n की वैल्यू वन डालें तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे हमारे पास जीरो जो है वो L की वैल्यू आ जाएगी, और हम कहते हैं L की वैल्यू जीरो हो तो हमारे पास सब शेल होता है S, ठीक है। देन M है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ठीक है, और इसके लिए हम देखते हैं कि ये हम लिखते हैं स्मॉल m, और ये होता है जीरो और प्लस माइनस L की वैल्यू तक हम जाते हैं, ठीक है, जीरो से स्टार्ट होते हुए। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमें क्या मिलता है कि जी, अ, यहाँ पर L जो है वो जीरो होता है, इसका मतलब है M की वैल्यू जस्ट वन आएगी, यानी कि A की वैल्यू आएगी, यानी कि, और वो है जीरो, ठीक है। फिर स्पिन क्वांटम नंबर देखें तो ए, एक M की वैल्यू के लिए हमारे पास जो है वो हम कहते हैं कि दो स्पिन्स आती हैं, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा प्लस हाफ, ठीक है, इस तरह से, और दूसरा इलेक्ट्रॉन आ जाएगा नेगेटिव हाफ, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं नंबर ऑफ Electrons कितने अकोमोडेट हो रहे हैं। हम देख रहे हैं कि दो स्पिन्स हैं तो हमारे पास नंबर ऑफ Electrons जो अकोमोडेट हो रहे हैं हम कहते हैं कि हमारे पास टू आ गए, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद आ जाते हैं n is equal to two अगर हमारे पास हो, n is equal to two हो तो जो शेल होता है वो हमारे पास आ जाता है L शेल, ठीक है। और इसमें हम देखते हैं कि हमारे पास L क्या होता है, हमारे पास L यानी स्मॉल l जो कि एजीमुथल क्वांटम नंबर है, ये हमारे पास होता है n माइनस वन यानी कि one minus, sorry, two minus one यानी कि वन। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल आ गया जीरो, ठीक है, फर्स्ट L की वैल्यू आ गया जीरो और सेकंड आ गई वन। जीरो के लिए हमारे पास सब शेल है S, और, अ, हमारे पास one, L is equal to one के लिए सब शेल P, ठीक है, यानी कि सेकंड शेल में दो सब शेल्स आ गए, ठीक है। देन मैग्नेटिक क्वांटम नंबर पे आ जाएंगे। आप देखें जीरो प्लस माइनस एल करेंगे तो हमारे पास आएगा, इसकी कितनी वैल्यूज आएंगी, जीरो आएगी और एक आएगी, अ, प्लस माइनस वन, ठीक है। तो जब L is equal to zero है तो वैल्यू M की क्या आएगी, सिर्फ जीरो। लेकिन L is equal to one है तो फिर हमारे पास वैल्यूज क्या आएंगी, हमारे पास वैल्यूज आएंगी, अ, अ, जीरो, ठीक है, और प्लस माइनस वन, ठीक है, इस तरह से, ठीक है ना। नेक्स्ट हम आ जाते हैं स्पिन क्वांटम नंबर पे। अब देखें ये जो हमारे पास है जीरो, इसके बदले हमारे पास कितनी स्पिन्स आएंगी, दो स्पिन्स आएंगी, ठीक है, यानी कि जब m is equal to zero है तो हमारे पास एक प्लस और एक माइनस, दो, अ, हमारे पास स्पिन्स आ गई, ठीक है।
और ये देखें ये प्लस माइनस जो हमने इस तरह लिखा हुआ है ना, इसको मैंने बिल्कुल इस तरीके से लिख दिया, यानी कि ये दो स्पिन्स हैं, ठीक है। इसी चीज़ को हम इस तरह भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम इनकी बात करें तो इसमें भी हमारे पास इसी तरह आ जाएगा कि जीरो के लिए प्लस माइनस हाफ, ठीक है, देन प्लस वन के लिए प्लस माइनस हाफ अलग स्पिन, ठीक है, और उसके बाद हम कहते हैं कि जी माइनस वन के लिए भी प्लस माइनस हाफ अलग स्पिन्स, ठीक है, दो दो स्पिन्स इस तरह से आएंगी, ठीक है। ये नहीं, ये ऑर्बिटल्स हैं, जीरो एक ऑर्बिटल, प्लस वन एक ऑर्बिटल, माइनस वन एक ऑर्बिटल, और हर एक ऑर्बिटल के लिए दो दो spins, plus minus half, plus minus half, plus minus half, यानी कि प्लस हाफ माइनस हाफ दोनों, ठीक है। और फिर हम देखें तो देखें ये इस प्लस माइनस हाफ से कितने Electrons बने, टू, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम ऐसे करेंगे, यहाँ करके लिखेंगे टू Electrons बने, और यहाँ पर देखें two, one two three four five six, यहाँ पर जो पी सब शेल है इसमें हमारे पास सिक्स हमारे पास Electrons एकोमोडेट हुए, ठीक है। तो अगर नंबर ऑफ देखें हम के पूरे शेल में कितने Electrons एकोमोडेट हुए हैं तो हमारे पास टोटल नंबर आ जाता है, वो आ जाता है एट, तो यानी कि एल शेल में एट Electrons एकोमोडेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट शेल पे, n is equal to three ले लेंगे, ठीक है। इसमें हमारे पास जो शेल होता है वो होता है एम, हमने लिखा एम। अब इसमें कौन कौन सी वैल्यूज आ जाएंगी, इसमें हमारे पास वैल्यूज आएंगी n माइनस एन जो है वो थ्री है, थ्री माइनस वन टू, तो हम टू तक जाएंगे जीरो से स्टार्ट करते हुए, जीरो वन टू, ठीक है। जीरो के लिए एल होता है एस, ठीक है, एल एल वन हो तो हमारे पास होता है पी, और एल टू हो तो हमारे पास होता है डी, ठीक है ना। अब जीरो के लिए हमने एम क्या लिखा, हम प्लस माइनस एल तक जाएंगे, यानी कि हम प्लस माइनस टू तक जाएंगे। तो हम सबसे पहले लिखेंगे जीरो, एक वैल्यू जीरो आ गई, जीरो के लिए एम जीरो आ गया। अब वन के लिए क्या आ जाएगा, जीरो, ठीक है, प्लस माइनस वन, और टू के लिए क्या आ जाएगा, जीरो प्लस माइनस वन, ठीक है, प्लस माइनस टू, ठीक है, इस तरह से वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है ना। अब देखिए ये प्लस माइनस हाफ, अब आप स्पिन क्वांटम नंबर पे जाएं तो देखिए m is equal to her m की हर वैल्यू के लिए प्लस माइनस हाफ आएगा, प्लस माइनस हाफ, ठीक है, ये दो वैल्यूज इनके लिए भी हम देख लेते हैं कि प्लस माइनस हाफ हर एक के लिए आएगा, जिस तरह से हमने यहाँ पर मेंशन किया था ना, हमारे पास यहाँ पे इतनी स्पेस नहीं है इसलिए हम जो है वो एक दफ़ा ही मेंशन कर रहे हैं, लेकिन ये तीन दफ़ा होता है, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि तीन वैल्यूज है ना, zero plus one minus one, तो हर एक वैल्यू, हर एक एम की हर एक वैल्यू के लिए प्लस माइनस हाफ एक दफ़ा, प्लस माइनस हाफ दूसरी दफ़ा, प्लस माइनस हाफ तीसरी दफ़ा, ठीक है। और इसी तरह अगर हम डी में देखें तो इसमें भी यही होगा कि प्लस माइनस हाफ जो है वो पांच मरतबा आएगा, ठीक है। इस तरह देखें ना, वन टू थ्री फोर, यानी कि zero plus one minus one plus two minus two, ठीक है। तो हम कहते हैं प्लस माइनस हाफ, इसमें भी क्या आ रहा है, ये कितनी दफ़ा आ रहा है, ये पांच दफ़ा आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर पांच दफ़ा आएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से हम देखें अगर काउंट करें तो नंबर ऑफ Electrons जो कि जीरो, जीरो में नंबर ऑफ Electrons कितने आ सकते हैं, m is equal to zero में टू आ गए, ठीक है।
अब ये कितनी वैल्यूज़ है एम की, एक दो तीन, तीन वैल्यूज़ हैं ये। तो हम देखते हैं एम की तीन वैल्यूज़ अगर हो तो हमारे पास कितने Electrons आ जाएंगे, हर एक में दो आएंगे तो छः हो जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर छः हो गए। अब ये देखिए फाइव वैल्यूज़ हैं एम की, तो फाइव इंटू टू यानी कि क्योंकि हर एम की वैल्यू में टू Electrons अकोमोडेट होंगे तो हम कहते हैं यहाँ पे फाइव इंटू टू टेन आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे टेन लिख दिया। तो अब इनको ऐड करें तो क्या बनेगा, two plus six plus ten is equal to eighteen, ठीक है, यानी कि एटीन Electrons अकोमोडेट हो सकते हैं अगर हम एम शेल की बात करें, ठीक है ना, इस तरह से। नेक्स्ट हम आ जाते हैं, अब हमारे पास n is equal to four हो, n is equal to four हमने यहाँ लिख दिया, ऐसे में हमारे पास शेल बनता है n, ठीक है, यहाँ पे हमने n लिख दिया। अब इसमें देखें हमारे पास एल में से फोर माइनस वन करें तो थ्री होता है, तो एल की वैल्यूज क्या आएंगे, जीरो वन टू थ्री, ठीक है, और जीरो अगर एल जीरो हो तो हमारे पास सब शेल होता है एस, वन हो तो सब शेल होता है पी, टू हो तो सब शेल होता है डी, और थ्री हो तो सब शेल होता है एफ, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं एम जो है, अब एम देखें कि एम की हम वैल्यू लिखेंगे यहाँ पर, देखें एम क्या है, एम यहाँ पर हम अगर हमारे पास एल जीरो है तो एम क्या होगा, वो भी जीरो होगा, ठीक है। एम अगर हमारे पास क्या है वन है तो हमारे पास वैल्यूज आएंगे जीरो प्लस माइनस वन, ठीक है। अगर एन सॉरी एल हमारे पास टू है तो हमारे पास वैल्यूज क्या आएंगे, जीरो प्लस माइनस वन, ठीक है, प्लस माइनस टू, ठीक है ना, इस तरह से। और अगर L is equal to three है तो फिर वैल्यूज क्या आएंगी, zero plus minus one plus minus two plus minus three, ठीक है, इस तरह से। इसको थोड़ा सा हम ऐसे करेंगे कि इनको थोड़ा सा स्पेस कम देंगे ताकि, क्योंकि हमारे पास खुद जो है वो स्पेस यहाँ पे थोड़ी सी कम है, इस वजह से हम यहाँ पर लिखेंगे प्लस माइनस, इसको हम थोड़ा ठीक कर लेते हैं, plus minus two comma plus minus three, ठीक है, इस तरह से। फिर हम आ जाते हैं स्पिन क्वांटम नंबर पे। हमने कहा m की हर एक वैल्यू के लिए दो स्पिन्स होंगी, तो m की एक वैल्यू के लिए हमारे पास कितनी स्पिन्स, प्लस माइनस हाफ, ठीक है। अब ये देखिए ये थ्री है तो हर एक के लिए प्लस माइनस हाफ आ जाएगी, ठीक है। हम यहाँ पर जस्ट एक लिख रहे हैं, लेकिन ये कितनी होगी, मल्टीप्लाई बाय थ्री। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये फाइव वैल्यूज़ हैं, तो इनमें से इन फाइव वैल्यूज़ के लिए हम एक ही दफ़ा जस्ट प्लस माइनस हाफ लिख रहे हैं, हालांकि हमें यहाँ पे ये टेन, हमें यहाँ फाइव टाइम्स लिखना चाहिए प्लस माइनस हाफ, ठीक है। और थर्ड वन हमारे पास जो थर्ड एल है, ठीक है, L is equal to three है, ठीक है, इसके लिए एफ सब शेल है, तो इसमें हम देख रहे हैं कितनी वैल्यूज़ हैं, one two three four five six seven, seven values हैं, तो इसमें हमारे पास जो है वो सेवन टाइम्स हम जो है वो प्लस माइनस हाफ लिखेंगे, लेकिन हमारे पास स्पेस नहीं है इसलिए हम यहाँ पर जस्ट वंस लिख रहे हैं, ठीक है, एक दफ़ा ही लिख रहे हैं, ठीक है ना, इस तरह से।
अब ये देखिए हमने कहा m की हर एक वैल्यू पे टू Electrons अकोमोडेट हो सकते हैं, तो देखिए m is equal to zero है तो टू Electrons अकोमोडेट, m की तीन वैल्यूज हैं तो three into two six electrons accommodate, m की फाइव वैल्यूज हैं तो फिर कितने, टेन Electrons अकोमोडेट, और n की अगर सेवन वैल्यूज हैं तो सेवन इंटू टू हम कहेंगे फोर्टीन, तो फोर्टीन Electrons अकोमोडेट हो जाएंगे। और इन सबको अगर हम ऐड कर लें, यहाँ पर हम इसको ऐड करेंगे तो सम हमारे पास क्या आता है, थर्टी टू, ठीक है, यानी कि टू इंटू सिक्स एट आ जाएगा, एट इंटू हम कहते हैं और twenty eight into twenty four, eight plus twenty four करेंगे तो थर्टी टू हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से ये हमने कर लिया। तो ये हमने देखे कुछ क्वांटम नंबर्स जो कि हमने कॉम्बिनेशन ऑफ क्वांटम नंबर्स देखे हैं, ठीक है, जिस तरह से आते हैं। अब इनमें अगर हम नोटिस करें तो हमें पता चलता है कि अगर फ़र्ज़ करें मेरे पास n जो है, फ़र्ज़ करें m ले लेते हैं, ठीक है, अगर मेरे पास n is equal to one है, sorry n is equal to three है, ये थ्री है ना, अगर n is equal to three है मेरे पास और हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, यहाँ पर हम इसको देखेंगे n is equal to अगर हमारे पास थ्री है, ठीक है, ये थ्री है, तो इसमें हम देख रहे हैं कि हमारे पास अगर n इन तीनों का सेम है, ठीक है, ये एटीन Electrons जो है हमारे पास, इन सब का n जो है वो सेम है, यानी कि थ्री, लेकिन देखिए इन सब के लिए हम क्या कह रहे हैं कि L जो है वो डिफरेंट है, ठीक है। अगर L भी फर्ज करें, अगर फर्ज करें सेम है, यानी कि L is equal to one है, यानी कि P सब शेल में आ रही है, ठीक है, यानी कि ये वाले, ठीक है, इनमें भी देखें तो n भी सेम है, L भी सेम है, ठीक है ना, यानी कि L वन है, n जो है वो थ्री है, ठीक है। और उसके बाद हम देखें तो लेकिन फिर हमारे पास क्या डिफरेंस आ रहा है, इनमें से देखें किसी Electron की m ज़ीरो होगा, किसी Electron का m प्लस होगा, किसी Electron का m माइनस होगा। फर्ज करें हम वो ले लेते हैं जो इसमें n is equal to three है, L is equal to one है, ठीक है, L is equal to one है यहाँ पे, और हम कहते हैं कि m जो है वो इज इक्वल टू हमारे पास क्या आ रहा है, वो ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो देखिए तब भी हमारे पास स्पिन में भी डिफरेंस आ जाएगा कि हम देख रहे हैं एक Electron पॉजिटिव हाफ होगा और एक Electron नेगेटिव हाफ, यानी कि अगर तीन कोई सी भी तीन क्वांटम नंबर्स अगर सेम हो भी जाएं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक ना एक quantum number in fourth one लाजमी जो है वो डिफरेंट होगा हर Electron के लिए। कोई भी दो Electrons जो हैं उनकी हम देखते हैं कि सारे चारों के चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकते, ठीक है। इस तरह से हमने कॉम्बिनेशन ऑफ क्वांटम नंबर्स पढ़े हैं, ठीक है, Quantum numbers of Electrons देखे फर्स्ट फोर शेल्स के लिए।